साथियों, आज जब मैं आपसे देश की पहचान की बात कर रहा हूं तो आपको Congress के कुछ और पुराने गुनाहों की भी याद दिलाना चाहता हूं। सिर्फ एक परिवार की पहचान बनाने के लिए, सिर्फ एक परिवार के कुछ लोगों की प्रतिष्ठा के लिए, एक परिवार के स्वार्थ की सिद्धि के लिए Congress ने बाबा साहब आंबेडकर का भी अपमान किया था। Congress ने उन्हें चुनाव में हराने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया था। देश के प्रति बाबा साहब आंबेडकर के योगदान को भुलाने की साजिश रची थी, क्योंकि बाबा साहब ने उस परिवार को चुनौती दी थी, इसलिए बाद की पीढ़ियों ने भी बाबा साहब से निरंतर बदला लिया। वो तो आज वोट बैंक की मजबूरी है जो Congress बाबा साहब का नाम लेना शुरू किया है, वरना वही Congress है जिसने दशकों तक उनकी फोटो तक संसद में लगने नहीं दी। ऐसी Congress को माफ कर सकते हैं क्या? ये उनके सारे साथियों को माफ कर सकते हैं क्या? उनके झूठे वादों को मान सकते हैं क्या? साथियों, उसी दौर में हमारे देश में एक और महान नेता हुए थे, Jogendra Nath Mandal. आपने शायद उनका नाम भी नहीं सुना। आपने उनका नाम इसलिए नहीं सुना क्योंकि आजादी के बाद की Congress सरकारों ने उनके उस इतिहास को भी आपके सामने नहीं आने दिया। साथियों, Jogendra Nath Mandal बाबा साहब के बहुत करीबी साथी थे, कानून के बहुत बड़े विद्वान थे, लेकिन जीना के बहकावे में आकर बंटवारे के समय वो पाकिस्तान चले गए। वो पाकिस्तान के पहले कानून मंत्री बने, वहां का संविधान बनाने में बड़ी भूमिका निभाई थी, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान में उनको अपमानित किया गया। एक विशेष वर्ग का होने की वजह से पाकिस्तान में उनका जीना मुश्किल कर दिया गया।
वहां के हालात ने उनका भरोसा तोड़ दिया। वो इतने दुखी हुए, इतने दुखी हुए कि पाकिस्तान छोड़ करके भारत की शरण में आ गए। लेकिन पाकिस्तान से वापस आने के बाद तब की Congress सरकार ने उनके साथ उससे भी ज्यादा बुरा किया। अपनी मृत्यु तक वो बहुत ही मुश्किल परिस्थितियों में रहे। आज मैं आपको उनके बारे में इसलिए बता रहा हूं क्योंकि इतिहास में छिपे तथ्यों को जानना और उनसे सबक लेना जरूरी है। ये सबक ही आपके वर्तमान और भविष्य को मजबूत करेंगे। साथियों, बाबू जगजीवन राम जी के साथ भी Congress ने यही किया। आज उनकी जयंती पर बाबू जगजीवन राम जी को मैं नमन करता हूं। बाबू जगजीवन राम ने अपना जीवन गरीबों के कल्याण के लिए समर्पित कर दिया। बाबूजी दो चीजें चाहते थे, एक मजबूत भारत और दूसरा लोकतांत्रिक भारत। अब हमने पाकिस्तान को उसकी हरकतों का मुंहतोड़ जवाब दिया था, तब बाबूजी भारत के रक्षा मंत्री थे। लेकिन इस देश में केवल एक ही परिवार की जुई हजूरी करने वाले लोग देश के इतिहास में एक गौरवशाली नेतृत्व के लिए बाबूजी को कोई श्रेय नहीं देते हैं। बाबूजी आपातकाल के खिलाफ आवाज उठाने वाले सबसे पहले कांग्रेसी नेता थे। उन दिनों में जब तत्कालीन प्रधानमंत्री का डर लोगों में भरा हुआ था, जब लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा था, बाबूजी ने कहा था कि लोग इस संघर्ष के परिणामों से बिल्कुल भी न डरे। बाबूजी जिन बातों में विश्वास किया करते थे, उन सभी बातों पर आज Congress की वजह से एक खतरा मंडरा रहा। आप महसूस कीजिए कि आज बाबूजी की अगर जीवित होते, एयर स्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाने वाले Congress और विपक्ष के आचरण के कारण उन्हें कितनी पीड़ा होती। यदि Congress और महामिलावट वाले जीतते हैं तो बाबूजी के आदर्शों का कभी सम्मान नहीं होगा।